नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूंगा इंडिया के एक लार्जेस्ट केबल कंपनी के बारे में। केबल मतलब मैं पावर केबल के बारे में बात कर रहा हूँ। तो इंडिया के थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है। तो इंडिया में बहुत सारे केबल्स कंपनी है, पावर केबल्स कंपनी है, तो उनमें से थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है। तो इस कंपनी के ऊपर आज मैं डिटेल्स में डिस्कस करूंगा, क्योंकि इस कंपनी में कुछ मतलब पॉजिटिविटी पैरामीटर आपको दिखाऊंगा जो फ्यूचर में इस कंपनी को आगे ले जा सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिए और इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information, stock के बारे में जानकारी, साथ ही साथ आपको आईपीएस के बारे में जानकारी, तो इस तरीके से कुछ डेटा चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले मैं कंपनी के ऊपर आ चुका हूँ। कंपनी का नाम कौन सा है? फिनोलेक्स। तो फिनोलेक्स पावर केबल जो है वो इसका मतलब finolex cables इसका नाम है, जो शायद अपने इस कंपनी का प्रोडक्ट यूज़ भी करे होंगे, शायद नहीं भी करे होंगे, क्योंकि देखिए जब मार्केट में बहुत सारे कंपनीज है तब किसी भी एक कंपनी को चूज करना बहुत एक आ, मतलब कठिनाई जरूर देखने देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आज मैं बात करूँगा इस कंपनी के बारे में, क्योंकि इस कंपनी का कुछ फंडामेंटली फाइनेंशियली डिटेल्स आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर दिखेगा। तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है, आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं कंपनी एक्चुअली कौन सा प्रोडक्ट्स यहाँ पे बनाते हैं। ज़्यादातर आप गीज़र को देखते हैं, ज़्यादातर आप वाटर मतलब प्यूरीफायर को देखते हैं, तो इसी तरीके से गैजेट इस कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ आप वाटर फिल्टर को भी बनाते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए, और जितने सारे वायर्स एंड केबल्स होते हैं, मतलब मान के चलिए आप घर में जो वायर्स एंड केबल्स यूज़ करते हैं, साथ ही साथ कंस्ट्रक्शन के भी और कमर्शियल भी जो वायर्स एंड केबल्स लगते हैं उसका भी बिजनेस इसी कंपनी करते हैं। स्विच भी बनाते हैं, यहाँ पे देखिए एलईडी लाइट्स भी बनाते हैं, फैंस भी बनाते हैं, एंड एमसीबी, एमसीबी जो घर में आप यूज़ करते होंगे, सिर्फ घर में नहीं हर जगह पे यूज़ किया जाता है, तो एमसीबी इस कंपनी बनाते हैं। तो इस कंपनी के पूरा डिटेल्स यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आप डिटेल्स चेकआउट करने के बाद आप यहाँ पे इस कंपनी के ऊपर भरोसा करिए, क्योंकि देखिए आपको सिर्फ कंपनी का डिटेल्स मतलब कौन सा बिजनेस कर रहे हैं इसको देखकर तो भरोसा नहीं करना चाहिए, और भी बहुत सारे पैरामीटर्स आपको देखना चाहिए, जैसे कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट, कंपनी का फंडामेंटल डिटेल्स। तो चलो अब दिखा देता हूँ कंपनी का फंडामेंटल डिटेल्स। तो सबसे पहले मैं कंपनी के कंपटीटर के हिसाब से बात करूँ तो इंडिया में जितने सारे केबल्स कंपनी है, केबल्स पावर केबल्स कंपनी है, उनमें से थर्ड जो लार्जेस्ट कंपनी है वो है फिनोलेक्स। और इस कंपनी मुझे क्यों पसंद है, देखिए मुझे पसंद है इसका मतलब ये नहीं कि कल जाके आपको भी इस कंपनी पसंद हो जाए और कल भी इसके ऊपर निवेश कर दे, ऐसे बिल्कुल मत करिएगा। मैं हमेशा आपको स्टॉक मार्केट में जो मतलब सारे कंपनीज के बारे में मैं डेटा आपको सामने दिखाता हूँ, आपको कंपनी के मैनेजमेंट टीम क्या कर रहे हैं, कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट क्या है, इसके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। तो आप ये बात समझ मत लेना कि मैं आपको कोई रिकमेंडेशन कर रहा हूँ। मैं कभी भी रिकमेंडेशन नहीं करता, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ने मुझे कमेंट किया, सर मैं कौन सा शेयर खरीदूँ, लॉन्ग टर्म के लिए कौन सा शेयर बेस्ट रहेगा। मैं आपको हमेशा एक चीज़ कहूँगा, आप मेरे वीडियो देखते रहते हैं तो आपको खुद ही पता चल जाएगा मैं कौन सा स्टॉक के ऊपर ज़्यादा फोकस रखा हूँ और कौन सा स्टॉक के ऊपर ज़्यादा पॉजिटिविटी बात कर रहा हूँ। तो आप उस कंपनी के ऊपर एक बार स्टडी कर लेना, तभी आप उस कंपनी के ऊपर जानकारी मिल जाएगा, तब आप निवेश करना। देखिए, आप आंख बंद करके किसी के ऊपर भरोसा मत करिए, क्योंकि देखिए पैसा आपका होगा तो भरोसा भी आप खुद के ऊपर करना चाहिए। हाँ, आप एडुकेशन किसी के पास से ले सकते हैं, आप जानकारी कंपनी के किसी के पास से ले सकते हैं, सारे के सारे जानकारी एक साथ जोड़कर आप देखिए कौन सा जानकारी बेस्ट है और उसके बेसिस से कौन सा कंपनी बेस्ट है, उसके ऊपर निवेश करिए। देखिए, इस कंपनी के सबसे जो मुझे पॉजिटिविटी बात लगे वो है कंपनी का डेप्थ। जीरो डेप्थ है, मतलब कोई भी कर्जा नहीं है। जो कंपनी का डेप्थ नहीं होता ना, वो कंपनी आगे चल के बहुत अच्छा खासा काम करता है। तो क्योंकि देखिए, मान के चलिए आपका एक बिजनेस है, तो उस बिजनेस में आप, आप आपका सौ करोड़, आप मान के चल, मान के चलिए आपको सौ करोड़ का बिजनेस है, तो आप, आप उनमें से देखा जाए तो पचास करोड़ लोन में लोन ले, लेकर रखा है। तो आप कहेंगे सर मैं सौ करोड़ से सौ करोड़ का बिजनेस में पचास करोड़ लोन लिया, मेरा खुद का पचास करोड़ है, तो मैं उसमें से अ, चलो मान के चलता मान के चलता हूँ दस करोड़ का प्रॉफिट कर रहा है, मैं एग्जाम्पल के हिसाब से बता रहा हूँ। तो आप एक बार सोच लीजिए, आप कह रहे हैं, कहेंगे कि सर मुझे तो प्रॉफिट हो रहा है, और दूसरा एक आपका दोस्त जिसके पास सौ करोड़ का बिजनेस है और वो सौ करोड़ पूरा के पूरा कोई भी कर्जा ना लेकर बिजनेस किया, और वो क्या कर रहा है, वो यहाँ पे मान के चलिए आठ करोड़ का प्रॉफिट कर रहा है। आप कहेंगे सर मेरा दोस्त से तो मैं ज़्यादा प्रॉफिट कर रहा हूँ। बिल्कुल अच्छी बात है, मगर एक चीज़ आप ध्यान से समझ लीजिए, जब आपका कुछ भी कंपनीज में कुछ इन्वेस्टमेंट करने का टाइम आएगा तो आपके हाथ में तो कैश नहीं है, उतना कैश नहीं है, क्योंकि आप तो कर्जा ज़्यादा लेकर रखा है। अगर कर्जा के परसेंटेज बढ़ जाए तो आपको ज़्यादा परसेंटेज के हिसाब से इन, मतलब इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो आपका प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे घट जाएगा। मगर आपका दोस्त के साथ ऐसे बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि उस, उन्होंने कोई कर्जा ही नहीं ले, नहीं ले, लेके रखा, उनके हाथ में जो कैश था उसी में बिजनेस कर रहा है। तो ये कुछ पॉजिटिव पॉइंट होते हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट भी होते हैं। बिजनेस चला, चलाने के लिए कर्जा लेना जरूरी है, क्योंकि हमेशा हर कैश आपके पास उतना नहीं होते हैं, तो मार्केट से भी पैसा उठाना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कंपनी का बिजनेस मॉडल्स के बारे में बात करूँ तो पहले मैं एक डिस्क्लेमर जरूर दूंगा, कंपनी एक मिड कैप टाइप कंपनी है, तो आपको वोलाटिलिटी ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो आप इस तरीके से वोलाटिलिटी झेल सकते हैं, तो आप इस कंपनी के ऊपर कंसिडर करिए। तो देखिए कंपनी के मैं पहले ही बता चुका हूँ, जो कर्जा है वो ना के बराबर है। तो मैं जब आपको बताया था कि जब कर्जा नहीं होगा तो आप इस कंपनी को रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड जरूर देखना, क्योंकि रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड वो चीज़ होते हैं कि आपको कितना रिटर्न मिल रहा है इसका जो कैपिटल्स है उसके हिसाब से, मतलब इसका जो इक्विटीज़ है उस, उस इक्विटीज़ के ऊपर कंपनी कितना रिटर्न कमा रहा है। तो देखिए मान के चलिए कंपनी का टोटल इक्विटी साइज है सौ और उनमें से कंपनी इक्कीस रुपया कमा पा रहा है साल भर में, तो इनमें खराबी नहीं है। मैं पहले आपको बता चुका हूँ बीस परसेंट से भी ज़्यादा कंपनी अगर प्रॉफिट कमाया तो आपको एक एवरेज लेवल में मान, मानना चाहिए, एक अच्छा खासा मानना चाहिए। तो एक पॉजिटिव पॉइंट है। दूसरी बात, कंपनी का पी रेशियो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इतना कम, जितना कम पी रेशियो होगा उतना ही कंपनी के लिए खास होगा। क्योंकि देखिए, मान के चलिए आप दस रुपया निवेश करके आपको मिला एक रुपया, तो बड़ी बात है कि आप पचास रुपया निवेश करके आपको मिलेगा एक रुपया, तो कौन सी अच्छी बात है? बिल्कुल ही यही बात अच्छा होगा। तो यही चीज़ यहाँ पे देखना चाहिए कि इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो के हिसाब से कंपनी का पी रेशियो मुझे बहुत अच्छा लगा। और तीसरी बात, कंपनी का अच्छा खासा यहाँ पे डिविडेंड पे आउट भी हो रहा है। कंपनी का फेस वैल्यू दो रुपया, मतलब कंपनी स्प्लिट भी कर चुके हैं। और एक चीज़ आप देखिए, कंपनी के हाथ में फ्री कैश फ्लो, ये सबसे बिग पॉइंट्स होते हैं। फ्री कैश कैश फ्लो में आपको बार बार बोल चुका हूँ, मान के चलिए कंपनी का जो बिजनेस है उनमें से कंपनी का प्रॉफिट तो हो रहा है, तो उन प्रॉफिट से मान के चलिए कंपनी ने सौ सौ करोड़ का टोटल प्रॉफिट किया, तो उनमें से कंपनी ने कितना फिर से री इन्वेस्ट किया और कंपनी के हाथ में कितना पैसा बचा। मान के चलिए कंपनी ने फिर से अस्सी करोड़ का री इन्वेस्ट किया और हाथ में बचा कितना, बीस करोड़ का। इस बीस करोड़ ने कंपनी कुछ भी कर सकते हैं, कंपनी में फिर से री इन्वेस्ट कर सकते हैं, कंपनी में फिर से कोई मशीनरी खरीद खरीदारी करना है, कंपनी में कोई नया प्रोजेक्ट लॉन्च कराना है, तो उसके लिए इस पैसे को वो यूज़ कर सकते हैं। तो आप बहुत सारी जगह पे देखेंगे कि माइनस कैश फ्लो में दिखा देता है, उसका मतलब क्या है, कंपनी के हाथ में कुछ कैश नहीं और कंपनी जो कर्जा ले, ले रहा है उसी पैसे से कंपनी चला रहा है, तो कंपनी के हाथ में कुछ पैसा बच ही नहीं रहा है। तो आपको free cash flow cash flow भी देखना चाहिए। अगर कंपनी के हाथ में कैश है तो एक पॉजिटिव साइन है। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी के हाथ में नेगेटिव फ्री कैश फ्लो है इसका मतलब कंपनी खराब है, ऐसे भी बिल्कुल मत समझना, क्योंकि ये एक पॉइंट है जो पॉजिटिविटी माना जाता है। कुछ कुछ कंपनी के बारे में आपको देखना चाहिए, उसका नेगेटिविटी भी होगा। जैसे जोमेटो देख लेना, उसका नेगेटिव है, क्यों? कंपनी अभी ग्रोइंग मोड में है, वो हाथ में कुछ कैश ना रख के पूरा के पूरा पैसा अभी इन्वेस्टमेंट में लगा रहा है, मतलब पूरा के पैसा अभी मार्केट में लगा रहा है। जब उसका मार्केट पूरा के पूरा कैप्चर हो जाएगा तब वो पैसा कमाना लग जाएगा, तब वो कैश फ्लो आपको पॉजिटिव दिखेगा। तो देखिए इन्वेंटरी डे मतलब कंपनी के प्रोडक्शन करने का टाइम कितना लग रहा है, 80 डेज। चलो ठीक है, कंपनी के सबसे बड़ी चीज़ है कंपनी के हाथ में कितना दिनों में पैसा आ रहा है। डेटोस डे मतलब कंपनी माल बेचने के बाद जिसको माल बेच रहा है उसमें से कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है 17 डेज में, एक सबसे बड़ी पॉइंट्स होते हैं। और वर्किंग कैपिटल डेज मतलब जो वर्किंग है उसको कैप, मतलब कैपिटल के हिसाब से आपको देना कितना दिन में पड़ रहा है, 239 डेज, तो अच्छी बात है। चलो कंपनी के अभी क्वार्टर बेसिस रिजल्ट आपको दिखा दूं तो कंपनी हर क्वार्टर में प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है, जबरदस्त मेंटेन कर रहा है। ये पॉइंट सबसे बिग पॉइंट होते हैं। देखिए कंपनी प्रॉफिट कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं, इसका जो प्रॉफिट मार्जिन जो दिखा रहा है ना, ये टोटली बैलेंस मतलब कंपनी का रिजल्ट के हिसाब से ठीक लग रहा है। मगर कंपनी का आपको एक चीज़ देखना चाहिए, चलो वो भी दिखा देता हूँ, कैश फ्लो। तो यहाँ पे देखिए ऑपरेटिंग कैश फ्लो जो है, तो यहाँ पे देख सकते हैं cash flow from operating activity, मतलब कंपनी हाथ में पैसा जो ऑपरेटिंग हाथ में जो पैसा है तो वो एक्चुअली इससे आप कंपेयर करना चाहिए जो टोटल प्रॉफिट हो रहा है उनमें से। तो यहाँ पे देखिए 473 और आप यहाँ पे प्रॉफिट रेशियो देखेंगे तो 599, तो इसका मतलब है कुछ बीच में कुछ पैसा अभी भी हाथ में नहीं आया। प्रॉफिट तो आपको दिखा दिया मगर हाथ में पैसा अभी तक नहीं आया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है मान के चलिए कंपनी 600 करोड़ का प्रॉफिट आपको दिखाया, तो उनमें से मान के चलिए फोर कैश फ्लो दिखा रहा है फोर हंड्रेड एटी, एटी करोड़। इसका मतलब यहाँ पे अराउंड 120 करोड़ अभी भी मार्केट में है। उन्होंने माल तो बेच दिया मगर पैसा अभी हाथ में नहीं आया। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। कंपनी आपको प्रॉफिट दिखा देगा, आप तो प्रॉफिट देखकर खुश हो जाएंगे, तो ऐसे बिल्कुल मत करिएगा, आपको वो चीज़ भी देखना चाहिए। तो ये एक पॉइंट्स है, इस पॉइंट को आपको मेजर करना चाहिए। अभी देखिए कंपनी के इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखा है। जैसे एफ I S के पास पहले सिक्स परसेंट था, अभी नौ परसेंट है, डी एस के पास बीस परसेंट था, अभी पंद्रह परसेंट है, और पब्लिक के पास थर्टी फाइव परसेंट था, अभी थर्टी नाइन परसेंट है। तो एक बिग पॉइंट्स है, मैं आपको जरूर कहूँगा। तो आपको इस कंपनी के ऊपर क्या करना चाहिए, देखिए मैं एक बार चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ। तो कंपनी एक टॉप लेवल में जाने के बाद फिर से लगातार गिरावट हुआ, तो पिछले दिनों में एक ज़बरदस्त तेजी आया। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक री ब्रेक हुआ और मुझे मेरे हिसाब से आगे जा सकते हैं। देखिए आगे जाएगा कि नहीं जाएगा वो अलग बात है। तो अब इन्वेस्टर है तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, एक डिस्काउंट में माल मिल रहा है, तो आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहते हैं तो एक बार स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरी इस वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करना, और इसी तरीके से वीडियो देख, देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट भी करेगा और आपका कमेंट मुझे और भी मोटिवेट करेगा। तो कमेंट भी जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।